कोडिनेशन कमेटी के मैमबर दस मेंबर थे 9 मेंबर सारे आए सचिन पाइलट जी गोडिनेशन कमेटी के मेंबर थे वो ऑफीदेस के में वो नहीं आए उनसे टेलिफोनिक बात हुई सब लोगों ने चर्चा की है टिक्टों पे भी चर्चा की है जो पाटि आई कमान को रंदावा साब के मारपत से हमें भेजना है जो किस तरीके से उपचुनाव की रंणिती के तैद हमको छुनाव लड़ना है किन लोगों को वहाँ पर डूटी लगानी है कैसे कैसे वहाँ पर व्यवस्ताइए करनी हैं, क्योंकि डबल इंजन की सरकार, साम दाम दंड भेद, सत्तागा दूरपियोग, परलोबन, डराना, धमकाना, ट्रांसपर की धमकी देना, ये सारी चीजें करेगी, वो सारी चीजें हमारे संग्यान में हैं, हमारा कॉंग्रेस का कर्य करता नड़ने वाला है, नभेधित होने वाला है, और जनता के मुद्दों के उपर कॉंग्रेस पार्टी 10 मेने से लड़ाई लड़ रही है, और इसे परची सरकार को गेलने का काम कर रही है, तो हमने ये सारी रणनीती बनाई है, और पहले से हमने सीनियर कोरडिनेटर बना करके चुलाओ इलेक्षन प्रभारी बना करके प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के बना करके अगरिम संग्ठनों ने अपनी चार्ज बना करके हमने पूरी तैयारी कर ली है तो मैं समझता हूं कि हमारे प्रमुग नेताओं से सबसे चर्चा की है सातनू में पावर जीतेंदर सिंग जी, सीपी जोसी साब, हमारे तीनूं एमपी साहिबान, मुरालिलाल मिर्ना जी, हरीज जी, हमारे ब्रिजेंदर ओला जी और बाकी सीटों पे भी तमाम जीतने भी जिलाद देक्स है, प्रदीश कॉंग्रेस कमेटेरी के पदादिकारी, जो जिम्यदार लोग, जो सीनियर आपजर्वर वाँ गें, उन सबसे चर्चा करने के बाद में, हमने एक रन्नीती बनाई है, और उस रन्नीती के तैस इस दस मैने में, इस राजस्तान का जो बेड़ा गरक करने का काम इस भारतिय जनता पार्टी की पर्ची सरकार ने किया है, वो लेकर के हम जनता की बीच में जाएंगे, के अंदर सरकार की दस साल की वेफलता लेकर के जाएंगे, हमारी सरकार के समय जो अच्छी योजना ही थी, उदार्ण के लिए मुक्यमंतरी चिरंजीव योजना जैसी योजना उससे लोगों को राट मिल रही थी गरीबों को, वो सारी के सारी इनोंने बंद कर दी है केवल समिक्सा के नाम से और ED, CBI, Income Tax की धमकी के आधार के उपर ये लोगबाग राज करना चाहते हैं, ब्रश्टाचार इनके सब जगे व्यापत हो गया है और जितने भी ट्रांसपर होए हैं, उसमें ब्रश्टाचार की भूँ आ रह जनता ये करिए, सरकार चला कोन रहा है, चल कहां से रही है, इसका कंट्रोल एक उदान दे करके मेरी बात समाप करूँगा, कि करीब करीब 40 करोड रुपे इस विदेश यात्राओं के उपर, मुख्यमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी, ब्यूरोक्रेसी के उपर 40-50 करोड और मुख्यमंत्री के स्वागत में 50 लोग नहीं आते हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये इस तरीके का अपनी पिकनिक, सेर, सपाटे और परियाटक बन करके विदेशों में गूम करके, राजस्तान के लोगों की गाड़ी कमाई को बर्बाद करने का काम करने हैं, इसका को हम प्रस्तावित नाव भेजेंगे, पैनल भेजेंगे, उसमें चर्चा कर लिए, किसी तरीके का कोई गटबंदन किसी से हमारा प्रदेश लेवल पे नहीं है, हम सातुन जगह चुनाव लड़ रहे हैं, ये बात भी हम लोग क्लियर करना चाहते हैं, और कोई बात हो तो पूछें, हम लोग सातुन जगह चुनाव लड़ने जा रहे हैं, अब पार्टी आला कमान कोई निर्देश दे, कोई फैसला करे, वो फैसला किसी भी समय कब भी करे, उसमें तो हम बंदेवे हैं, बट हमारे प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी की तरफ से, क्योंकि ने तो हम लो का नारा, जैसे अनुमान बेनिवाल जी कहते हैं, दिल्ली में है, तो वो दिल्ली में है, और कोई बार, हम नहीं करने वाले हमने डिसकस किया है, और हमारा जो पैनल है, वो रंदावा साथ, पार्टी हाई कमान के साथ चर्चा करके डिकलेर कराएंगे, यह तह हुआ है, वो सिंगल नाम भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, उसमें डिसकस हुआ है, अंतिम फैसला दिल्ली पार्टी हाई कमान करता है, और रंदावा साथ हमारे प्रभारी हैं, यह वहाँ पर फैसला कराएंगे, तर बीजे भी विदायक गोपाई शर्मा भी अपन बीजे पी के किसी नेतागी जनपरतिनीती की नहीं चलती है, यह ब्यूरोक्रेशी सरकार चला रही है, यह एक तरीके से वो जो परची सरकार है, उसको सार्थक करने का काम कर रहे हैं